हेलो फ्रेंड्स, वैदिक मैथमेटिक्स के इस कोर्स में आप सबका स्वागत है। तो सबसे पहले वैदिक मैथमेटिक्स क्या होती है? तो हम मैथमेटिक्स अपने स्कूल में पढ़ते हैं, काफी सारी चीजें हम सीखते हैं, लेकिन जो हम तरीके सीखते हैं मैथमेटिक्स के वो काफी लेंथी होते हैं कई बार प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। तो वैदिक मैथमेटिक्स जो है वो कैलकुलेशन को आसान करने का एक बहुत ही शानदार तरीका है। हमारी जो पुरानी सभ्यता है, पुरानी नॉलेज है, उसमें ये सारे तरीके जो हैं बताए गए थे और उन तरीकों का यूज करके हम कैलकुलेशंस को बहुत ही आसान कर पाते हैं, लंबी से लंबी कैलकुलेशंस को बहुत शॉर्ट टाइम में कर पाते हैं। ये छोटे स्टूडेंट्स को काफी हेल्प करता है उनकी पढ़ाई में, उनकी कैलकुलेशन को इंप्रूव करने में, मैथ्स के प्रति उनके जो एक लगाव है उसको बढ़ाने में। साथ ही साथ जो बड़े स्टूडेंट्स हैं उनको ही हेल्प करता है कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में, जहां पर स्पीड काफी मैटर करती है, तो वो जो कैलकुलेशंस है उनको बहुत क्विकली और फास्ट वे में कर पाते हैं। चाहे वो JEE का एग्जाम हो, NEET का हो, nse का हो, बैंक के एग्जाम हो, रेलवे के एग्जाम हो, ऐसे कोई भी एग्जाम्स हो, उन सब एग्जामिनेशंस के लिए ये कोर्स बहुत ही हेल्पफुल है। इस कोर्स में आपको वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, लेक्चर्स से एसोसिएटेड आपको एक असाइनमेंट मिलेगा जिससे आप उसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, और फिर आपको हर लेक्चर से रिलेटेड एक टेस्ट मिलेगा और धीरे-धीरे इसमें और कंटेंट भी ऐड होता जाएगा। तो हम कई सारी चीजें इसमें देखेंगे, सीखेंगे, तो आपको ये कोर्स बहुत ही हेल्प करेगा। तो एक बार इस कोर्स को आप Enroll करके देखिए और आपको ये लगेगा कि ये आपकी जिंदगी में बहुत ही सुनहरा अवसर मिला आपको, जो आपने ये कोर्स किया, और आप देखेंगे कि मैथ्स की कैलकुलेशंस जो हमें काफी टफ लगती हैं उनको कैसे हम बहुत ही सिंपल वे में कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि ये कोर्स आप सबको बहुत फायदा करेगा और आप इस कोर्स को करने के बाद जो भी आपके फीडबैक हैं, रिव्यूज हैं, वो हमारे साथ जरूर शेयर करें। Good luck.